नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UP Polytechnic के रिजल्ट के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको UP Polytechnic का स्कोर कार्ड चेक करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको UP Polytechnic का रिजल्ट चेक करना है। तो आपको बता दें, रिजल्ट चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है Education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है Education India live dot com. Google में सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे UP Polytechnic Result 2023। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे UP Polytechnic Result 2023 direct link. आपको क्या करना है, आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपने एप्लीकेशन नंबर फिल करने हैं और यहाँ पर पासवर्ड जो कि आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त क्रिएट किए थे। एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड को फिल करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर ये captcha code as it is इस बॉक्स में फिल कर देना है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको साइन इन पर क्लिक करना है। साइन इन करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी ऑन पर क्लिक करना है और उसके बाद रजिस्टर्ड ईमेल आईडी या फिर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में से किसी एक को सिलेक्ट करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अब जो भी आपने ऑप्शन सेलेक्ट किया है उस ऑप्शन पर आपके एक ओटीपी आएगी। उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करेंगे और लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने एक पेज आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं रैंक और स्कोर कार्ड। इस रैंक और स्कोर कार्ड पर आपको क्लिक कर देना है। अब कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपका स्कोर कार्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर आप अपनी बेसिक डिटेल देख पाएंगे और नीचे यहाँ पर रैंक की इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। ये थी पूरी जानकारी UP Polytechnic के रिजल्ट को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करेगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।